यह कहानी Ramakrishna Mission Vivekananda Ashram Raipur से प्रकाशित विवेक ज्योति मासिक पत्रिका से उद्धृत है। स्वर डॉक्टर जया सिंह के हैं। मसीह का जीवन तथा संदेश। श्री रामकृष्ण देव कहते हैं कि ईश्वर मनुष्य की देह धारण करके आते हैं। यह सत्य है कि वे सर्वत्र और सर्वभूतों में हैं, परंतु अवतार के बिना जीवों की आकांक्षा की पूर्ति नहीं होती, उनकी आवश्यकताएं नहीं मिटती। प्रत्येक धर्म में ऐसे अवतार और संतों का जन्म होता है, वे जीवों को सन्मार्ग का उपदेश देते हैं। जिस प्रकार हिंदुओं के लिए वेदादि ग्रंथ पवित्र माने जाते हैं, उसी प्रकार ईसाई मतावलंबियों के लिए बाइबिल एक पवित्र और प्रमाणिक ग्रंथ माना जाता है। ईसा मसीह की जीवन गाथा का वर्णन बाइबिल के नव विधान में आता है। ईसाई धर्म में ईसा मसीह साक्षात ईश्वर, ईश्वर के पुत्र अथवा मसीहा माने जाते हैं। बाइबिल के अनुसार हम ईसा के जीवन एवं उपदेश का चिंतन करेंगे। ईसा की माता का नाम मैरी था। वे गैलीली के नाजरत में रहती थी। उनका विवाह जोसेफ से होने वाला था, जो बढ़ई का कार्य करते थे। किंतु विवाह के पूर्व एक स्वर्गदूत मैरी के सामने प्रकट हुए और उन्होंने कहा, तुम धन्य हो और ईश्वर ने तुम्हें कृतार्थ किया है। तुम गर्भवती होगी और तुम्हारा एक पुत्र होगा जिसका नाम तुम यीशु रखोगी। वह महान होगा और सर्वोच्च प्रभु का पुत्र कहलाएगा। मैरी यह सुनकर भयभीत हो गई और बोली, मैं अविवाहिता अविवाहिता हूँ, यह कैसे संभव होगा? स्वर्गदूत ने कहा, पवित्र आत्मा तुम्हारे भीतर प्रविष्ट होगी, इसलिए वह शिशु ईश्वर का पुत्र कहलाएगा। स्वर्गदूत ने जोसेफ को भी यही संदेश दिया था कि उनके होने वाली पत्नी एक पुत्र को जन्म देगी जो लोगों को उसके पापों से मुक्त करेगा। इसके बाद मैरी और जोसेफ का विवाह होता है। विवाह के बाद से वे बेतलेहम नगर जाते हैं। वहाँ मैरी प्रसव पीड़ा का अनुभव करती है। एक अस्तबल जहाँ पशुओं के रुकने का स्थान होता है, वहाँ वे एक पुत्र को जन्म देती हैं। उनके जन्म होते ही अनेक स्वर्गदूत वहाँ आते हैं और वे चरवाहों को शुभ शुभ संदेश देते हैं कि ईश्वर के पुत्र और यहूदियों के राजा ने जन्म लिया है।
जेरूसलम यहूदियों का पवित्र स्थान था। वहाँ का राजा हेरोद बड़ा ही दुष्ट था। जब उसे पता चला कि ईश्वर के पुत्र का जन्म हो गया है तो उसने उसका पता लगाने के लिए कुछ लोगों को बेथलेहम भेजा ताकि वह उसे मार सके। उन लोगों ने वहाँ जाकर शिशु को अनेक उपहार दिए, किंतु वे राजा के पास न लौटकर अपने गांव चले गए। इससे राजा हेरोद अत्यंत क्रोधित हो गया। उसने आदेश दिया कि उस क्षेत्र में जितने भी दो या दो से कम वर्ष के कम उम्र के बच्चे हैं उन्हें मार दिया जाए। किंतु ईश्वर जोसेफ को स्वप्न में आदेश देते हैं कि वे अपनी पत्नी और पुत्र को लेकर इजिप्त चले जाएं। इस प्रकार हेरोद की मृत्यु होने तक वे वहीं रहें और पुनः अपने गांव नाजरत आ गए। ईसा अब बारह वर्ष के हो गए। प्रतिवर्ष जोसेफ अपने परिवार के साथ एक विशेष अवसर पर जेरूसलम मंदिर जाते थे। इस वर्ष भी वे मंदिर गए और अपने श्रद्धा सुमन अर्पित करने के बाद अपने गांव की ओर रवाना हुए। उन्हें लगा कि बालक ईसा भी उनके और गांव वालों के साथ चल रहा है। काफ़ी समय चलने के बाद उन्होंने देखा कि ईसा कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा है। अपने बेटे को ढूंढते हुए वे पुनः जेरूसलम मंदिर पहुँचे। वहाँ देखकर आश्चर्यचकित हो गए कि उनका पुत्र ईसा मंदिर के पंडितों से ज्ञान चर्चा कर रहा है। वहाँ सभी लोग बालक की मेधा पर चकित हो जाते हैं। माँ ने ईसा को उलाहना देते हुए कहा, तुमने ऐसा क्यों किया? तुम्हारे पिता और मैं तुम्हारे लिए कितना चिंतित थे। बालक ईसा ने कहा, इसमें चिंता करने की क्या आवश्यकता है? क्या आपको पता नहीं था कि मैं अपने पिता के पास ही रहूँगा? इस प्रकार समय बीतते ईसा युवावस्था को प्राप्त हुए। अब हमारे सम्मुख एक दूसरा दृश्य उपस्थित होता है, जॉन दी बैप्टिस्ट का। ये जॉन दी बैप्टिस्ट कौन है? जिस प्रकार हमने देखा कि ईसा के जन्म के पूर्व उनके माता-पिता को दर्शन हुए थे, उसी प्रकार एक दंपति एलिजाबेथ और जेकेरिया को ईश्वर के दूत ने दर्शन दिए थे। स्वर्गदूत ने उनसे कहा कि उनके यहाँ एक पुत्र का जन्म होगा। उसका जन्म ईश्वर के पुत्र से पहले होगा और वह उनके कार्य में सहायक होगा। इस प्रकार जॉन का जन्म हुआ। आगे चलकर वे बहुत बड़े साधक हुए। उनका अधिकांश समय तपस्या में ही बीता। वे लोगों के सामने घोषणा करते थे कि अपने पाप कर्म करना बंद करो, क्योंकि ईश्वर का राज्य तुम्हारे समीप है। अनेक लोग उनके सम्मुख आते और अपने पाप कृत्यों को स्वीकार करते थे और जॉन उनका शुद्धिकरण करते थे। इसे ईसाई धर्म में बपतिस्मा कहा जाता है। जॉन जॉर्डन नदी के किनारे लोगों को जल से बैप्टाइज करते थे। वे ईश्वर के पुत्र के आगमन का लोगों को इस प्रकार संकेत देते थे कि मैंने आप लोगों को इसलिए बैप्टाइज किया है क्योंकि आपने पश्चाताप किया है, किंतु मेरे बाद जो आएंगे वे आपको पवित्र आत्मा और अग्नि से बैप्टाइज करेंगे। युवक ईसा भी अन्य व्यक्तियों के समान जॉन के पास शुद्धिकरण के लिए आए। ईसा तो जन्म से ही शुद्ध थे, उन्हें इस प्रकार के किसी भी अनुष्ठान की आवश्यकता नहीं थी। उस समय उनकी आयु लगभग तीस वर्ष की थी। जॉन भी उन्हें देखकर पहचान गए कि वही ईश्वर के पुत्र हैं जिनके लिए उनका आना हुआ है। जॉन ने उनसे कहा, मैं तो आपसे ही शुद्धिकरण चाहता हूँ और आप मेरे पास आए हैं। ईसा ने उनसे कहा, ऐसा ही होने दो, ईश्वर यही चाहते हैं कि आप मेरा शुद्धिकरण करें। हम भी वैसा ही करें जो सर्वथा उचित है। बाइबल में वर्णन आता है कि शुद्धिकरण प्रक्रिया के समय जैसे ही ईसा जॉर्डन नदी में डुबकी लगाकर ऊपर उठते हैं, तब वे देखते हैं कि ईश्वर के पवित्र आत्मा पंछी के रूप में उनके भीतर आविष्ट हो गई। एक आकाशवाणी हुई, यह मेरा पुत्र है, मैं इससे प्रेम करता हूँ और इस पर प्रसन्न हूँ। ईसा मरुभूमि में तपस्या के लिए चले गए। बाइबल में ऐसा वर्णन आता है कि उन्होंने चालीस दिन तक उपवास किया। वहाँ शैतान उन्हें प्रलोभन देने के लिए आया। प्रत्येक साधक के जीवन में हम देखते हैं कि प्रलोभन उनके साधन काल में उपस्थित होते हैं और यहीं साधक की परीक्षा होती है। चालीस दिनों के उपवास के अंत में जब ईसा क्षुधा से व्याकुल हो गए, तब शैतान ने उनके पास आकर कहा, यदि तुम ईश्वर के पुत्र हो तो इन पत्थरों को रोटियों में परिवर्तित कर दो। ईसा के कुछ जीवनीकार कहते हैं कि यह प्रलोभन ईसा को समाज सुधारक बनाने जैसा था, जिससे निर्जन प्रदेश में जहाँ पत्थरों के अतिरिक्त कुछ भी नहीं था, वहाँ वे अपार जनसमूह को रोटियाँ खिला सकें। ईसा उत्तर देते हैं, मनुष्य केवल रोटी नहीं चाहता, वह ईश्वर के मुख से निःसृत प्रत्येक शब्द को सुनना चाहता है। यह प्रथम प्रलोभन था। इसके बाद शैतान उन्हें जेरूसलम में मंदिर के सर्वोच्च शिखर पर खड़ा कर कह, कहता है, यदि तुम ईश्वर के पुत्र हो तो नीचे कूद पड़ो, क्योंकि पवित्र ग्रंथ कहते हैं कि ईश्वर अपने दूतों को तुम्हें बचाने के लिए आदेश देंगे। वे दूत तुम्हें अपने हाथों से उठाएंगे और पत्थर पर गिरने से तुम्हारे पैरों पर चोट नहीं लगेगी। ईसा ने कहा, मूसा ने कहा कि इस प्रकार हमें ईश्वर की परीक्षा नहीं लेनी चाहिए। जीवनीकारों के अनुसार यह दूसरा प्रलोभन ईसा को नाम यश के प्रति आकर्षित करने के लिए था।
अब शैतान उन्हें अत्युच्च पर्वत पर ले गया। उसने ईशा को विश्व के सभी सुंदर राज्य दिखाए और कहा, यह सब ऐश्वर्य मैं तुम्हें प्रदान करूँगा यदि तुम मेरे सामने नतमस्तक होकर मेरी महत्ता स्वीकार करो। ईसा ने कहा कि पवित्र ग्रंथ कहते हैं कि हम केवल अपने प्रभु की ही आराधना और सेवा करनी चाहिए। यह तीसरा और अंतिम प्रलोभन था। ईसा को ज्ञात हुआ कि दुष्ट राजा के सैनिकों को जॉन द बैप्टिस्ट को जेल में डाल दिया है। वे वहाँ से अपने गैलीली राज्य में आए और धर्म प्रचार का कार्य आरंभ किया। वे लोगों से कहते थे कि ईश्वर का राज्य आपके समीप है, आप पाप कर्म त्याग कर ईश्वर की आराधना कीजिए। अवतारों के जीवन में हम देखते हैं कि वे अपने ऐसे कुछ शिष्यों को चुनते हैं जिनके द्वारा वे अपने भाव का प्रचार कर सकें। एक बार ईसा गैलीली झील के किनारे जा रहे थे। उन्होंने देखा कि दो भाई पीटर और एंड्रू जाल बिछाकर मछली पकड़ रहे हैं। ईसा ने उनसे कहा, मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें सिखाऊंगा कि मनुष्य किस तरह पकड़े जाते हैं। तुरंत उन्होंने अपना सब कार्य छोड़कर ईसा का अनुसरण किया। ठीक इसी प्रकार उन्होंने जेम्स और जॉन नामक भाइयों को भी अपना अनुसरण करने को कहा और वे भी ईसा के शिष्य बन गए। इस प्रकार एक एक करके ईसा के बारह शिष्य हुए। ईसा गांव-गांव जाकर लोगों को उपदेश देते थे, रोगी लोगों को ठीक करते थे, उत्पीड़ितों को सांत्वना देते थे, यहाँ तक कि मृत व्यक्ति को भी पुनर्जीवित कर देते थे। वे जहाँ भी जाते थे लोगों की भीड़ मच जाती थी। उनकी प्रसिद्धि और चमत्कारों पर पादरियों की सूक्ष्म दृष्टि रहती थी। वे इस ताक में रहते थे कि किस प्रकार उनको फंसाया जाए। एक चर्मरोगी ईसा के पास आकर प्रार्थना करता है, यदि आपकी इच्छा हो तो आप मुझे ठीक कर दीजिए। ईसा उस रोगी को स्पर्श कर कहते हैं, मेरी इच्छा है कि तुम स्वस्थ हो जाओ। रोगी तुरंत स्वस्थ हो जाता है। ईसा अपने शिष्यों के साथ नाव में जा रहे थे। अचानक भारी तूफान के कारण नाव के डूबने की आशंका होती है। शिष्यों ने घबराकर उनसे रक्षा की प्रार्थना की। ईसा ने कहा, इसमें चिंता की क्या बात है, तुम लोगों में इतनी भी श्रद्धा नहीं। ईसा आंधी तरंगों को रुकने का आदेश देते हैं और सब कुछ शांत हो जाता है। ईसा कहते हैं, स्वर्ग का राज्य इस प्रकार है, कुछ मछुआरों ने तालाब में जाल फेंका।
जब जाल मछलियों से भर गया तो उन्होंने मछलियों को चुनना शुरू किया। अच्छी मछलियों को टोकरियों में रखा और खराब मछलियों को फेंक दिया। इस प्रकार अंतिम समय में स्वर्गदूत आएंगे और जिन लोगों ने सत्कर्म किए हैं उन्हें साथ ले जाएंगे और अनुचित कर्म करने वालों को दंड देंगे। कुछ शिष्यों ने ईसा के पास आकर प्रश्न किया कि स्वर्ग के राज्य में सबसे श्रेष्ठ कौन है? ईसा ने एक बालक को सामने खड़ा कर कहा, जब तक तुम्हारे अंदर ऐसी शिशु सुलभ सरलता नहीं आती तब तक तुम ईश्वर के राज्य में प्रवेश नहीं कर सकते। अर्थात स्वर्ग के राज्य का वही अधिकारी है जो बालक के समान सरल और निष्कपट है। ईसा ने स्वयं के विषय में अपने शिष्यों से कहा कि उन्हें जेरूसलम जाना होगा और वहाँ के पादरियों और उच्चाधिकारियों द्वारा अनेक यातनाएं सहन करनी पड़ेंगी। उन्हें मृत्युदंड दिया जाएगा, किंतु तीन दिनों के उपरांत वे पुनः जीवित हो उठेंगे। शिष्यगण यह सुनकर दुखी हो गए। ईसा एक दिन जेरूसलम मंदिर में गए। उनके आगे पीछे भीड़ लगी हुई थी। मंदिर में प्रवेश कर उन्होंने देखा कि इस पवित्र स्थान पर भी लोग सांसारिक व्यापारों में मग्न हैं। वे क्रोध में आकर सबको धिक्कारते हैं। वहाँ वे लोगों को सन्मार्ग पर चलने के लिए प्रेरित करते हैं और अनेक लोगों को रोग मुक्त करते हैं। पादरियों ने जब सुना कि ईसा स्वयं को ईशपुत्र कहते हैं तो उन्होंने ईसा को दंड देने का षड्यंत्र किया। ईसा ने पहले ही भविष्यवाणी की थी कि उनके बारह शिष्यों में से एक उन्हें धोखा देगा और उनके मृत्युदंड का कारण होगा। उसका नाम जुडास था। पादरियों ने जुडास की सहायता से ईसा को बंदी बनवाया और उनके ऊपर तरह-तरह के आरोप लगाए। उन्हें मृत्युदंड दिया गया। ईसा को सूली पर चढ़ाने के लिए आदेश दिया गया। उनका उपहास करने के लिए उनके पुराने कपड़े फाड़कर नए कपड़े पहनाए गए। उनके सिर पर कांटों का मुकुट पहनाया गया। उनका बार-बार अपमान किया गया। ईसा का मजाक करते हुए सैनिकों ने कहा, इसने दूसरों को बचाया पर स्वयं को नहीं बचा सकता। किंतु ईसा ईश्वर से प्रार्थना करके कहते हैं, हे ईश्वर, इन्हें क्षमा कर दो, इन्हें नहीं पता कि ये क्या कर रहे हैं। इस प्रकार ईसा प्राण त्याग देते हैं। ईसा ने पहले ही कहा था कि वे तीन दिनों के बाद पुनः जीवित हो जाएंगे। तीन दिवसों के बाद वे अपने ग्यारह शिष्यों को दर्शन देते हैं और उन्हें पूरे विश्व में धर्म प्रचार करने का आदेश देते हैं। ईसा मसीह के ज्ञानपूर्ण उपदेश को शैलोपदेश कहा जाता है। ईसा कहते हैं, धन्य हैं वे जिनका हृदय पवित्र है, क्योंकि उन्हें ईश्वर का दर्शन होगा। स्वामी विवेकानंद ईसा के इस उपदेश को उद्धृत कर कहते हैं, इस एक वाक्य में सर्वधर्मों का सार है। यदि यह उपदेश आपके जीवन में चरितार्थ हुआ है तो भूत भविष्य में जो कुछ भी जानने योग्य है आपने जान लिया है, क्योंकि इसी एक वाक्य में समस्त ज्ञान निहित है। यदि विश्व के सारे धर्म ग्रंथ लुप्त भी हो जाएं तो यह एक वाक्य ही विश्व की रक्षा कर सकेगा। बौद्धिक, नैतिक और आध्यात्मिक विकास के लिए विवेक ज्योति यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें।